Hello everyone, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो आज की जो रीडिंग होने वाली है, इस रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके पर्सन की current feelings क्या है, ठीक है। current feelings हम देखने वाले हैं कार्ड्स के थ्रू। ओके, कार्ड से हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की current feelings क्या है और उनकी true feelings हम देखेंगे candle wax reading से, ठीक है। So card reading plus candle wax reading होने वाली है। आपको करना क्या है, आपको अच्छे से अपने पर्सन का ध्यान करना है। ओके, थाते पे फोकस ना करें, फोकस सिर्फ और सिर्फ आपको एनर्जीज पे करना है। एंड यस, ये एक जनरल रीडिंग है, ठीक है, आपकी पर्सनल रीडिंग नहीं है। सो प्लीज इस बात का ध्यान आप लोग अपने माइंड में रखो। ओके, चलिए हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे आपके और आपके पर्सन की current feelings क्या है, ठीक है। करंटली आप दोनों क्या फील कर रहे हो, देन हम candle wax reading से उनकी true feelings भी देखेंगे। ओके, सो चलिए देख लेते हैं। डिवाइन यूनिवर्स एंजल्स गाइड करे और बताएं मुझे मेरे व्यूवर्स की करंट एनर्जी क्या है। इस वक्त मेरे व्यूवर्स की करंट एनर्जी बताएं। आपकी एनर्जी क्यों चेक करी जा रही है, ताकि आपको अच्छा सा आइडिया लग सके, ठीक है। डिवाइन गाइड करे और बताएं मेरे व्यूवर्स की करंट एनर्जी क्या है, मेरे व्यूवर्स करंटली क्या सोच रहे हैं। ओके, पॉसिबिलिटी, सेपरेशन, हार्मनी। सो कहीं ना कहीं आप निकलने का प्रयास तो कर रहे हो, ठीक है। ये तो दिख रहा है कि इस रिश्ते से निकलने का प्रयास कर रहे हो, बट कहीं ना कहीं आप निकल नहीं पा रहे हो, ठीक है। सारी चीज़ों का बर्डन आपने अपने सर पे ही ले रखा है, जिसके वजह से आप काफ़ी परेशान हो रहे हो और काफ़ी रोते धोते भी हो। ओके, हम आपके पर्सन के भी देखेंगे। यूनिवर्स मुझे बताएं इनके पार्टनर की क्या फीलिंग्स है। मेरे व्यूवर्स जिस व्यक्ति का ध्यान कर रहे हो उस पर्सन की फीलिंग्स बताएं, यूनिवर्स फीलिंग्स बताएं वो करंटली क्या फील कर रहे हैं। फ्लावरिंग, ओके, इनोसेंस, सो ये आपके पार्टनर की फीलिंग है। Okay, ripeness, the outsider, patience. Okay, सबसे पहले बात करूंगी मैं आपकी फीलिंग्स की, ठीक है। आपकी फीलिंग्स से मुझे ऐसा नजर आ रहा है कि आप कहीं ना कहीं पास्ट की चीजों को लेके बहुत ज्यादा परेशान हो, ठीक है। चाहते हो इस पर्सन से रिकंसाइल करना, इस पर्सन के क्लोज आना, इस पर्सन के साथ अपनी फ्यूचर भी देखते हो। कहीं ना कहीं आप दोनों में सेपरेशन हुआ है, डेफिनेटली सेपरेशन से आप खुश नहीं हो, ठीक है। हार्मनी चाहते हो आप अपने लाइफ में, और आप जिस पर्सन के साथ भी डील कर रहे हो ना, आपको ऐसा लगता है कि वो आपके ट्विन फ्लेम है, ठीक है। आप बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हो कि जिससे आप डील कर रहे हो वो मेरा ट्विन, ट्विन फ्लेम है या पास्ट लाइफ पर्सन है या फिर मेरा सोलमेट है। ओके, आपको बहुत ही स्ट्रॉन्ग फीलिंग आती है अंदर से कि यस ये मेरा सोलमेट है, ठीक है, और मैं ट्विन फ्लेम जर्नी में हूँ, इसीलिए मुझे सेपरेशन का सामना करना पड़ रहा है। X Y Z lots of questions मुझे आपके माइंड में नजर आ रहे हैं, ठीक है। तब उसके बाद भी कहीं ना कहीं आपको आउटकम नहीं मिल पाता या आप चीज़ों को फाइंड नहीं कर पाते अच्छे से।
ओके सो आप रो देते हो, ऐसा लग रहा है बहुत इमोशनल पर्सन हो, आप रो देते हो, ठीक है? हर काम को कर पाते हो, ठीक है? हर काम करने की कैपेबिलिटी आपके अंदर है, कैपेबल हो आप, ठीक है? बहुत ही अच्छे हो, बट सबसे पहले आप रो देते हो, ठीक है? रोना, उसके बाद आप जो भी कार्य, जो भी टास्क है डेफिनेटली आप कंप्लीट करते हो उसको, ठीक है? चाहे वो काम करना हो, व्यक्ति को अपने आप से दूर करना हो या एक्स वाई जेड जो भी सिचुएशन है, ठीक है? सबसे पहले आप रो देते हो, उसके बाद उस लाइक उस कार्य को करना प्रेफर करते हो, ठीक है? सो ऐसी एनर्जी है आप में, कहीं ना कहीं इस तरीके की एनर्जी अभी मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। हर चीज आपको पॉसिबल लगती जरूर है, ठीक है? कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि यस ये चीजें मैं नहीं कर सकता, नहीं कर सकती, बट ये आपके अंदर स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है, जिस बात का अंदाजा आपको बिल्कुल भी नहीं है। इस समय करंटली कहीं ना कहीं आप सेपरेशन का सामना कर रहे हो, नो कॉन्टेक्ट का सामना कर रहे हो। आप अपने पर्सन को कॉल करते हो या उनसे बात करके या उनसे कनेक्ट करने की कोशिश करते हो, तो सामने वाला पर्सन आपको इस तरीके से प्रिटेंड करता है कि उनको आपकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है? हर बारी ब्लॉक कर देना, इग्नोर करना, कहीं ना कहीं आप तंग आ चुके हो इन सारी चीज़ों से, उसके बावजूद भी आप इस पर्सन को छोड़ नहीं पा रहे हो। आपको ऐसा लग रहा है कि ये आपके सच्चे साथी है, ठीक है? जिसकी वजह से ना आप चीज़ों को लाइक पकड़ के कहीं ना कहीं होल्ड करते हुए नजर आ रहे हो, निकलना चाहते हो इन सारी चीज़ों से, स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हो। ऐसा लग रहा है भगवान के प्रति बहुत ज़्यादा आस्था बढ़ गई है आपके अंदर, ठीक है? बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करना, भगवान से रिलेटेड हर चीज़ करना, ठीक है? कहीं ना कहीं आपके अंदर ऑल ओवर मुझे एक पॉजिटिव एनर्जी भी नजर आ रही है और कहीं ना कहीं आप अपने पार्टनर को लेके काफ़ी ज़्यादा डेस्परेट भी होते हुए नजर आ रहे हो। बात करूँ आपके पर्सन की फ्लावरिंग की एनर्जी है, इनोसेंस है, डेफिनेटली आपके पर्सन जो है अपनी लाइफ में ग्रो करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है? अपने लाइफ में उन सारी चीज़ों की तरफ इनका ध्यान ज़्यादा है जो चीज़ें इनसे लाइक इस समय कहीं ना कहीं इनको ऐसा लग रहा है कि इन सारी चीज़ों को प्रोटेक्ट करना चाहिए मुझे। आपके पर्सन आपसे डिस्टेंस क्रिएट करते हुए नजर आ रहे हैं बिकॉज इनको ऐसा लग रहा है कि आपका आना इनकी लाइफ में एक तूफान से ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता, ठीक है? आप इनके लाइफ में तूफान ला सकते हो, इनकी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसी एक्टिविटी है जिसके बारे में आप पता लगा लोगे, या फिर ये पर्सन क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, ठीक है? लाइक आपसे छिपा के ये पर्सन क्या कर सकते क्या नहीं कर सकते, इस बात का अंदाजा कहीं ना कहीं आपको है, जिसकी वजह से आप जान जाओगे, ठीक है? बहुत सारी बातें ये पर्सन आपसे छुपाते हैं, डेफिनेटली यस ये आपसे छुपाते जरूर है। और आपके सामने जब भी ये आते हैं सो आपको ऐसा बच्चा वाला चेहरा दिखाएंगे अपना, ठीक है, बेबी फेस दिखाएंगे या बहुत ज्यादा मासूम बन के दिखाएंगे कि आप इनको पिक ही ना कर पाओ कि इनके अंदर चल क्या रहा है या इनकी लाइफ में क्या चल रहा है या एक्स वाई जेड या अपनी लाइफ में क्या कर रहे हैं, ठीक है? डेफिनेटली आप पिक नहीं कर पाओगे। ये पर्सन आपको हमेशा हैप्पी होके खुश होके दिखाते होंगे, बट करंटली ऐसा लग रहा है कि इनके लाइफ में बहुत सारी चीजें जो है वो खत्म भी हो रही है और ये संभालने में लगे, ठीक है? पेशेंस काफी रखा है इन्होंने और डेफिनेटली ये पर्सन जो है आपसे किसी तरीके से दूर भाग रहे हैं। इनको इस समय यही समझ में आ रहा है कि आपके साथ इस रिश्ते में डिस्टेंस में रहना, पेशेंस रखना ही काफी ज्यादा अच्छा होगा, ठीक है? करंटली ये सोच रहे हैं अभी कि आपसे डिस्टेंस में रहना ही ज्यादा प्रेफर करते हैं ये, क्योंकि आप इनके लाइफ में आते हैं ना उन सारी चीजों को खत्म कर दोगे जो चीजें ये चाहते नहीं है खत्म होना, ठीक है? एक मिनट, हाँ, रिपनेस की एनर्जी को क्लैरिफाई करें यूनिवर्स।
यस yes, ये किसी भी तरीके का रिस्क लेना नहीं चाहते आपके पार्टनर, ठीक है। ये शांत है और ये कुछ समय तक शांत ही रहना चाहते हैं। इनको ऐसा लग रहा है माहौल शांत हो जाए, आप शांत हो जाओ, या ये सिचुएशन, ये सिचुएशन जो है सही हो जाए, ठीक है। उसके बाद जा करके ये कहीं एक कार्ड खुद से आया है, the creator, okay, let and go. कहीं ना कहीं आपके पर्सन चाहते जरूर है, जो चीजें चल रही है जैसे चल रही है वो सिचुएशन वैसे ही चले, ठीक है। जैसे जैसे ये सिचुएशन खत्म होगा या जो भी अभी प्रॉब्लम आप दोनों में चल रहा है वो टाइम निकल जाएगा, उसके बाद जाके आपके पर्सन आपको शांति दिमाग से कहीं ना कहीं अप्रोच जरूर करेंगे, ठीक है। दी क्रिएटर की एनर्जी ऐसा लग रहा है ये सब कुछ खुद से क्रिएट कर रहे हैं, खुद के माइंड में इल्यूजन्स क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, खुद के माइंड में ये बातें कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं खुद को, ठीक है। बट ये आना नहीं चाहते बिकॉज इनको ऐसा लग रहा है पेशेंस रखने में ही भलाई है। यस, आपके पर्सन पेशेंस रखना ज्यादा प्रेफर कर रहे हैं, ठीक है। नंबर सेवन की एनर्जी आई है। सो किसी भी तरीके का कॉन्फ्लिक्ट, आर्गुमेंट ये नहीं चाहते हैं आप दोनों के बीच में, ठीक है। काफी अवेयर होते हुए नजर आ रहा है, ऐसा लग रहा है अवेयरनेस इनके अंदर बहुत ज्यादा आ गई है। अब ये चीजों को इजीली लाइक ऐसा लग रहा है कि पिक कर पा रहे हैं कि इनको क्या करना सही रहेगा, ठीक है, क्या करना सही नहीं रहेगा। ये सब अपने लाइफ में ये बाकी सारी चीजों पे भी ध्यान दे रहे हैं, ऐसा लग रहा है अपने लाइफ में ग्रो करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते, ठीक है। और लाइफ के और जगहों पे भी इनका ध्यान डेफिनेटली है, लाइफ के और विशेष पे भी इनका ध्यान है, बट यस ये आपको मिस करते हैं, बट कहीं ना कहीं डिस्टेंस पे रहना ही इस वक्त ये प्रेफर कर रहे हैं, ठीक है। सो चलिए देखते हैं इनकी true feelings क्या है। इस वक्त कहीं ना कहीं इनको डिस्टेंस ही ज़्यादा, आ, सही समझ में आ रहा है आप दोनों के बीच में। ओके, सो एनर्जीज चेंज भी होती है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं कि आपके पर्सन की true feelings क्या है। ओके, एंड इनके नेक्स्ट एक्शन भी आज देखने वाले हैं हम candle wax reading में कि नेक्स्ट और क्या करने वाला है। ओके, नेक्स्ट क्या होने वाला आप दोनों के रिश्ते में। ओके, तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्या होगा। मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को गाइडेंस की ज़रूरत है, ठीक है। मोटा मोटी आप लोगों को लाइक आइडिया लग चुका है अपने पार्टनर के बारे में, और लाइक आपकी एनर्जी में मुझे फील हो रहा था कि यस आप लोग कहीं ना कहीं अपने ऊपर अच्छे से ध्यान दे रहे हो, ठीक है, और चीज़ें आपको समझ में आ गई है। पहले हो सकता था कि बहुत ज़्यादा प्यार के चक्कर में आप चीज़ों को देख नहीं पाते थे, ठीक है, बट करंटली ऐसा लग रहा है कि यस आप देख पा रहे हो चीज़ों को, अंडरस्टैंडिंग स्टैंडिंग आपकी अच्छी हो रही है धीरे धीरे, ओके, समझ पा रहे हो। सो अच्छा लगा मुझे आप लोगों की एनर्जी देख के। थोड़ा सा सेपरेशन का सामना जरूर कर रहे हो, बट यस कहीं ना कहीं समझदार जरूर बन रहे हो, ठीक है। धीरे धीरे अपने ऊपर भी फोकस करना स्टार्ट कर रहे हो। सो चलिए देख लेते हैं आपके पर्सन की true feelings क्या है। ओके, गाइड करें डिवाइन और बताएँ मेरे व्यूअर्स जिस व्यक्ति का ध्यान करें उस पर्सन की true feelings क्या है।
ये पर्सन अभी आपसे डिस्टेंस में है डेफिनेटली, और ये चीज़ें इनको बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है। हालांकि इनको अच्छी नहीं लग रही, डिस्टेंस में है, बट जैसे ही आप इनको कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे ये भाग जाएंगे, ठीक है। ये छुप जाते हैं कहीं पे, ये आपको पहचानने से इनकार कर देते हैं या किसी तरीके से लाइक आपको इग्नोर कर देते हैं ये, ठीक है। ऐसा दिखा देते हैं कि भाई हमारा तो कोई मतलब ही नहीं है आपसे, ठीक है, या मैं तो लाइक ऐसा होता है ना अनजान बन जाना, वही एनर्जी है। बेबी की एनर्जी नज़र आ रही है यहाँ पे, बेबी नज़र आ रहा है छोटा सा, ठीक है, क्यूट सा बेबी है। हो सकता है ये आपको बेबी बुलाते हो या आप दोनों के बीच में कोई बच्चा है, ठीक है, और आप लाइक सेपरेट हो अपने हस्बैंड से या वाइफ से, ठीक है, या आपके किड्स हो सकते हैं। यस, मिस करते हैं ये, ठीक है, या ये आपको अपना बेबी मानते हैं, बेबी गर्ल या बेबी बॉय, ठीक है, कुछ भी, लेकिन डेफिनेटली बेबी से तो कनेक्ट है ये। यही ऐसा मानते हैं कि आप अभी भी बच्चे हो, ठीक है, मिच्योरिटी नहीं है आप में, मिच्योर नहीं हो आप, बिल्कुल भी मिच्योर तरीके से डील नहीं करते हो रिश्ते में, ठीक है। आपके अंदर ना आपके पार्टनर ने एक चेंज का एहसास किया है, ठीक है। इनको डेफिनेटली ऐसा लग रहा है काफ़ी लंबे समय से ना आप चेंज हुए हो, आपके अंदर एक चेंज का एहसास आया है, ठीक है। आपकी परछाई यहाँ पे शेडो बन रही है, ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर आपको सेंस कर पा रहे हैं, आपके पार्टनर ये ज़रूर समझ पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, ठीक है, कि यस आप बदल रहे हो, धीरे धीरे करके आप में चेंजेस आ रही है, ठीक है। और ये चेंजेस, ये बदलाव इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है आप में, बट ये खुल के कभी कहते नहीं है आपसे, ठीक है। इनको ऐसा लग रहा है पार्टनर ने जो भी प्रोमिसेस किए थे, ठीक है, डेफिनेटली आपके पार्टनर उस प्रोमिसेस को निभा जरूर रहे हैं, बट ऐसा लग रहा है आपकी तरफ से जो प्रोमिसेस किए गए थे ना वो कहीं ना कहीं पीछे छूट रहे हैं, ठीक है। आपने इनको प्यार बहुत किया, बहुत स्नेह दिया, इनको प्यार किया, टाइम दिया, ओके, इनको बहुत आपने मोटिवेट करा है काम के प्रति, करियर के प्रति आपने बहुत मोटिवेट करा है, बट उसके बाद भी कहीं ना कहीं आपके पार्टनर ने आपसे डिस्टेंस ले लिया, ठीक है। कहीं ना कहीं उसके बाद भी आपके पार्टनर आपकी वैल्यू नहीं करते, आपको ऐसा लगता है कि जितना मुझे मिलना चाहिए या जो वैल्यू इनको करना चाहिए ना, वो वैल्यू, वो इज्जत मुझे इस रिश्ते में मिलती नहीं है, ठीक है। आप बहुत परेशान रहते हो उस पर्सन की वजह से, डेफिनेटली आपके अंदर एक टेंशन वाली एनर्जी ज़रूर है, ठीक है। हो सकता है आप इस रिश्ते से निकलने का प्रयास कर रहे हो या आप चाहते हो कि मैं इस रिश्ते से निकल जाऊं, बट उसके बाद भी कहीं ना कहीं आपके अंदर एक इरिटेट वाली एनर्जी ज़रूर है, ठीक है, कि मेरे साथ ही क्यों, मेरे साथ ही ये सब कुछ क्यों होना है। एक पल बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होते हो, दूसरे पल कहीं ना कहीं रोना धोना आपका स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। सो मूड स्विंग्स बहुत है आपकी, डेफिनेटली मूड स्विंग्स बहुत है। आप ना लाइक ऐसा नहीं है कि आप एक माइंडसेट बना के चल रहे हो अपनी लाइफ में, ठीक है, कि मुझे ये करना, ये करना, मुझे ये करना और मुझे ये सारी चीज़ें तो बिल्कुल भी नहीं करनी है, ऐसा नहीं है। और ये बातें आपके पार्टनर डेफिनेटली जानते हैं कि आप बहुत कंफ्यूज रहते हो, ठीक है, इसलिए बार बार यहाँ पे मुझे चंद्रमा की एनर्जी मिल रही है, ऐसा लग रहा है बहुत कंफ्यूज रहते हो, ठीक है। लेटर एल मिला है यहाँ पे, लेटर एल बना है, ठीक है, लेटर एल, ओके।
Letter L, letter I, letter T, A, P, okay कुंभ राशि मिली है, लेटर ए है, ओके एन भी है, ठीक है, एन है, एन एस, ओके। राशि की मैं बात करूँ तो जेमिनी राशि है, पाइसस है, पाइसस यानी कि मीन राशि, स्कॉर्पियो है, एरीज है, जेमिनी, कर्क राशि है, कैंसर। ओके, सो ये राशियाँ बार बार मुझे एकदम से दिखाई दे रही है, ठीक है। आपके पार्टनर इस रिश्ते में चाहते हैं कि बैलेंस आए, ठीक है। आप थोड़ा सा एडजस्ट एंड कॉम्प्रोमाइज़ करो, कहीं ना कहीं आप बहुत ही ज़्यादा ना ऐसा लग रहा है पिछले पिछले कुछ दिनों से ना आप बहुत एग्रेसिव हो गए हो, ठीक है। एग्रेसिव हो गए हो अपने पर्सन के प्रति, आप उन सारे बातों को एकदम से निगलेक्ट करते हो। आप दोनों में ना टाइम की बहुत ही ज़्यादा कमी है, या तो ये आपको टाइम नहीं देते, ठीक है, आपको समझने का प्रयास नहीं करते, या फिर आप अपने पर्सन को टाइम देना ही नहीं चाहते। आपको ना कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो समझ में आ गई है, क्लियर हो रहे हो आप धीरे धीरे, ऐसा लग रहा है आपको क्लियरिटी मिल रही है, ठीक है। वी वी लेटर मिला है मुझे, ठीक है, वी मैंने अगर नहीं लाइक बता दिया है तो इट्स ओके, और नहीं बताया तो वी लेटर मुझे यहाँ पे मिला है, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर चाहते हैं ना कि आप उनके साथ थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करो, कहीं और कमिटेड नज़र आ रहा है, ऐसा लग रहा है कहीं और कमिटमेंट इन्होंने दे रखा है, या फैमिली की वजह से है, या फैमिली नहीं चाहती ऐसा, ठीक है, फैमिली की मर्जी से ये कुछ कर रहे हैं ऐसा। ये एनर्जी ना इनके अंदर लाइक रिसेंट पास्ट की एनर्जी नज़र आ रही है, ऐसा लग रहा है कि रिसेंट पास्ट में ये सब कुछ ये सोच रहे थे, ओके, और वही सारी एनर्जी ये बार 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 लाइक अपने अंदर लेके आ रहे हैं। डेफिनेटली थर्ड पार्टी सिचुएशन है आप दोनों में, और आपको पता है, I feel कि आप जानते हो इस थर्ड पार्टी के बारे में, आपको अंदाज़ा है, यस आप जानते हो। अगर नहीं जानते तो आने वाले कुछ समय में बहुत जल्द जान जाओगे, ठीक है। यूनिवर्स मुझे इनका नेक्स्ट एक्शन बताएं, नेक्स्ट एक्शन बताएं यूनिवर्स, क्या चाहते हैं ये व्यक्ति, क्या कोई नेक्स्ट एक्शन है इनका? अगेन मैं आपको वही कहूँगी, ठीक है, कि आपके पर्सन चाहते हैं कि थर्ड पार्टी के साथ आप एडजस्ट और कॉम्प्रोमाइज़ करो, जो चीज़ें आप चाह रहे हो ये पर्सन आपको डिलीवर नहीं कर सकते, ठीक है। इनके मन में ये सारी बातें है ही नहीं करेंटली, तो ये आपको डिलीवर नहीं कर सकते डेफिनेटली। इनके मन में चल रहा है कि आप बहुत ज़्यादा लाइक भावुक हो जाते हो, ठीक है, इमोशनली आप डील करने लगते हो। पहले आप बहुत अच्छे थे, प्रैक्टिकल थे, आपका ध्यान इनके ऊपर इतना ज़्यादा नहीं रहता था, ठीक है, बट सडन लाइक आपने अपना काम वाम सब कुछ छोड़ के और इनके ऊपर फोकस करना स्टार्ट किया है, जिसकी वजह से इनको ऐसा लग रहा है कि भाई आप फोकस के चक्कर में इतना ज़्यादा इनसे लाइक डीप लव कर बैठे, ओके, या इतना डीप आप इनके अंदर जा चुके कि इनको खुद भी पता नहीं चला और आपने अंदर ही अंदर चीज़ें कहीं ना कहीं अपने माइंड में क्रिएट करते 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 इतना ही ज़्यादा ख़राब कर ली, उसके बाद इस पर्सन को कहीं ना कहीं पता चला है कि ठीक है कि आप इनके लिए कितने ज़्यादा पॉजिटिव है, आप कितने पगलाए हुए रहते हो इनके लिए, ठीक है। और इस बात का अंदाज़ा, एक मिनट, हाँ ओके, इस बात का अंदाज़ा कहीं ना कहीं आपके पर्सन ने लगाया ज़रूर है, ठीक है। कुछ लंबे समय से आपके पर्सन ने आपके अंदर एक भयंकर लेवल का परिवर्तन, चेंज का सामना ज़रूर करा है। इनको ऐसा लग रहा है कि आप ऐसे पर्सन बिल्कुल भी नहीं थे, कहीं ना कहीं आप अपने काम को, अपने आप को प्रायोरिटी पहले देते थे, बट पिछले कुछ टाइम से आप अपना काम धंधा सब छोड़ छाड़ के इनके पीछे लग गए, ठीक है। और इनको पता ही नहीं चला कब आप इनसे इतना एक्सपेक्टेशंस लगा के बैठ गए, कब आप इनसे इतना ज़्यादा इमोशनली अटैच हो गए। उसके बाद चीज़ें एकदम से सामने निकल के आई और आप एकदम से कमिटमेंट, मैरिज की डिमांड करने लगे, ठीक है। इस पर्सन के लिए वो चीज़ें शॉक थी बिकॉज इनको ऐसा लग रहा था कि भाई मैंने तो ये एक्सपेक्ट ही नहीं किया था इस पर्सन से कि ये कुछ ऐसा भी कर सकता है या कर सकती है, ठीक है। हो सकता है आप अपनी मैरिज लाइफ में बहुत खुश थे, आप दोनों अगर मैरिड हो तो आप अपने मैरिड लाइफ में खुश थे, वहाँ पे भी आप सब कुछ सही से संभाल रहे थे, आप इनके साथ भी बैलेंस कर रहे थे, एकदम से आपने अपनी मैरिड लाइफ पर ध्यान देना छोड़ दिया और आप इनके पीछे पीछे आ गए, ठीक है, इनके, इनके पास ही रहने लगे, लाइक इनके बारे में भी इनके ख्यालों में ही खो गए। अगर आप मैरिड नहीं हो सो सेम सिचुएशन हो सकती है कि आप फैमिली, अपना काम धंधा सब छोड़ छाड़ के कहीं ना कहीं इस पर्सन के अंदर बहुत ज़्यादा घुलने मिलने लगे, ठीक है। और इस पर्सन का ना पहले से ही सब कुछ लाइक डिसाइड था, ठीक है, पहले से ही इन्होंने अपने आप को लाइक प्रिपेयर करके रखा था कि इस रिश्ते में मैं कमिटमेंट नहीं दे सकता या आगे नहीं बढ़ सकता, लॉन्ग टर्म नहीं जा सकता। हो सकता है फैमिली इश्यूज हो, फैमिली पसंद नहीं करती, ठीक है, या फैमिली नहीं चाहती है, ठीक है, फैमिली की वजह से कुछ रिस्ट्रिक्शन हो सकते हैं इनके लाइफ में, जिससे कि इनको लग रहा है कि भाई ये सब तो कर पाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, ठीक है। या तो फिर ये मेल है फीमेल है मैटर नहीं करता, ठीक है, बट डेफिनेटली इनके लाइफ में रिस्ट्रिक्शन हो सकता है और किसी भी तरीके से ये लाइक रिस्क लेना नहीं चाहते, ठीक है। आप दोनों के रिश्ते में रिस्क लेना नहीं चाहते, इनको ऐसा लग रहा है कि रिस्क लेने से चीजें जो है वो खत्म बराबर ही इनको मिलेंगी, ठीक है, कुछ अच्छा रिसीव नहीं होगा ना इनके लाइफ के लिए ना उनके लाइफ के लिए। बट ये पर्सन ऐसा जरूर मानते हैं, ऐसा नहीं है कि इनके लाइफ में, अ, चीजें अच्छी नहीं होती, आपके रहने से इनके लाइफ में ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, ठीक है। पैसों के मामले में डेफिनेटली ये पर्सन ग्रो बहुत करते हैं। आपकी कहीं ना कहीं एनर्जी बहुत पॉजिटिव हो सकती है, आप स्पिरिचुअल हो सकते हो, ठीक है, उसके कारण ही कहीं ना कहीं इस पर्सन के लाइफ में आप ऐसा मान के चलो ना, आपका जो लक है वो आपके फेवर में काम नहीं करता होगा समटाइम्स, बट आपसे जुड़ के ना लोगों का बहुत अच्छा हो जाता है, लोगों का बहुत भला हो जाता है, ठीक है। इस तरीके की एनर्जी इस पर्सन ने डेफिनेटली फील करी है और आपकी लाइफ में रहने से ना इनके पैसे की इतनी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। वो पैसे या तो आप इनको फाइनेंशियली हेल्प करते हो या फिर आपके लक के कारण ये पर्सन बहुत ज्यादा खुद को अबंडेंट फील करते हैं, ठीक है। सो, ये थी गाइज आपकी रीडिंग, ओके, 12 साइन रीडिंग थी, ये थी रीडिंग। अगर आपको पसंद आई हो तो रीडिंग को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है।
सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए, ओके, और क्लेम ज़रूर करें और कृपया करके कोई भी नेगेटिव चीज़ें अपने लिए ना बोले, ठीक है, बिकॉज वर्ड्स का ना प्रभाव बहुत ज़्यादा डीप होता है, ठीक है। यूट्यूब करो, गूगल पे जाओ आप लोग और देखो कि वर्ड्स की मीनिंग क्या होती है। कुछ कुछ लोग ऐसे ऐसे वर्ड्स लिख देते हैं यार कमेंट बॉक्स में, मैं पढ़ती हूँ, मैं भी इंसान हूँ ना, लाइक मुझे भी हर्ट होता है, राइट। फिर मैं सोचती हूँ कि मैं इतना ज़्यादा एफर्ट डालती हूँ, आप लोगों को हील करती हूँ, आप लोगों को समझाती हूँ, गाइड करती हूँ, उसके बाद भी आप ऐसी चीज़ें लिख के जाओगे तो भाई किसे अच्छा लगेगा, राइट। सो कभी ये चीज़ें अगर आपके साथ हो, आप खुद पे अप्लाई करके देखो, ठीक है, आपको कैसा फील होता है। सो, अच्छा नहीं लगता ना। सो, थोड़ा सा समझा के लिए, मुझे पता आप परेशानी में हो, आप टेंशन में हो, चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रही है, बट ट्रस्ट मी गाइस, एक समय बाद ना चीज़ें सब सही हो जाती है, ठीक है। बट ज़रूरी है तो आप कितना ट्रस्ट करते हो यूनिवर्स पे, खुद से कितना अच्छे से रहते हो, ठीक है, खुद को कितने अच्छे से जान पाते हो। ये जर्नी होती है इस दुनिया में ना, हर किसी की अपनी अपनी एक जर्नी है, ठीक है। हर कोई व्यस्त है अपने अपने लाइफ में, अपने अपने जीवन में, अपने अपने कर्माज में, हर कोई व्यस्त है अपने लाइफ में कुछ अच्छा करने के लिए, ठीक है। सो, सबकी अपनी अपनी एक जर्नी होती है। सो, समझा करो आप, ठीक है, थोड़ा सा समझा करिए। अगर तब भी समझ में नहीं आता सो कभी मैं अच्छे से समझाऊंगी आप लोगों को, ओके। सो अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप सभी से अगली रीडिंग में। Bye guys.